नमस्कार, UPSC करंट अफेयर्स में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है मनीष श्रीवास्तव और हम बात करने वाले हैं गोताखोर पक्षियों के बारे में। ब्रिटेन स्थित बाथ विश्वविद्यालय के सेंटर फॉर Evolution द्वारा हाल ही में एक अध्ययन प्रकाशित किया गया है। इसके अनुसार गोताखोर पक्षी पर्यावरण में हो रहे बदलावों के कारण जल्द ही विलुप्त हो सकते हैं। गोताखोर पक्षी जैसे पेंगुइन, पफिन, जलकाग आदि पर्यावरण संबंधी बदलाव के प्रति अधिक संवेदनशील हैं। अध्ययन के अनुसार ये गोताखोर पक्षी बदलती परिस्थितियों में समायोजन करने में अन्य पक्षियों की तुलना में कम सक्षम होते हैं। पक्षियों में गोताखोरी अपेक्षाकृत असामान्य बात है। विशेषज्ञों के अनुसार पानी के पक्षियों की लगभग साढ़े सात सौ प्रजातियों में से एक तिहाई से भी कम भोजन की तलाश की विधि के रूप में गोताखोरी का उपयोग करती है। सेंटर फॉर Evolution के विकासवादी वैज्ञानिक आधुनिक वाटर बर्ड्स में डाइविंग के विकास का अध्ययन कर रहे हैं। साथ ही ये भी है कि वाटर बर्ड्स में डाइविंग कैसे प्रभावित होती है और इन पक्षियों की शारीरिक विशेषताओं और प्रजातिकरण की दर को जलवायु परिवर्तन कैसे प्रभावित करता है। अध्ययन में पाया गया है कि पक्षियों में डाइविंग स्वतंत्र रूप से चौदह बार विकसित हुई है और एक बार इस क्षमता के किसी समूह में विकसित होने पर बाद के विकास ने इस विशेषता को प्रभावित नहीं किया है। हालांकि शोधकर्ताओं ने पाया कि गोता लगाने वाले पक्षियों के शरीर का आकार उनके द्वारा किए गए गोताखोरी के प्रकार के आधार पर अलग-अलग विकसित हुआ है, जैसे कि विंग और डाइवर्स तैरने के लिए अपने पंखों का उपयोग करते हैं जैसे पेंगुइन और पफिन। वहीं फुट डाइवर्स जैसे कि cormorant तैरने के लिए अपने पैरों का उपयोग करते हैं। प्लंज डाइवर्स जैसे कि सीगल और जेनेट अपने शिकार को पकड़ने के लिए हवा से पानी में सीधा गोता लगाते हैं। प्लंज डाइवर्स का शरीर तैरने की तुलना में उड़ान भरने के लिए अधिक अनुकूलित है। अध्ययन के अनुसार प्लंज डाइवर्स अधिक समावेशी हैं, वे मछली से लेकर कॉर्निश पेस्ट्री तक कुछ भी खाते हैं, जबकि फुट डाइवर्स और विंग डाइवर्स के साथ ऐसा नहीं है, जिससे कि भविष्य में इनके विलुप्त होने की दर और तेज हो जाएगी।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।